हेलो दोस्तों, कल रात को हुए महिला प्रीमियर लीग के पांचवें मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु यानी कि आरसीबी के सामने थी गुजरात जायंट्स की टीम। टॉस हुआ तो सिक्का गिरा आरसीबी के पक्ष में और आरसीबी की कप्तान स्मृति मंधाना ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। बल्लेबाजी करने उतरी गुजरात जायंट्स की टीम 20 ओवरों में सात विकेट खोकर केवल 107 रन ही बना पाई, जिसमें हरलिन ने इकतीस गेंद खेलकर बीस रन, बेथ मुनी जो की गुजरात की कैप्टन और विकेट कीपर दोनों थी, इन्होंने सात गेंद खेलकर दो चौकों की मदद से आठ रन, फोब ने बारह गेंदों में पांच रन, वेदा कृष्णमूर्ति ने पंद्रह गेंदों में नौ रन, गार्डनर ने बारह गेंदों में सात रन, ब्राइस ने छह गेंदों में तीन रन, राणा ने दस गेंदों में बारह रन तथा हेमलता ने पच्चीस गेंदों में इकतीस रन और कंवर ने दो गेंदों में चार रन बनाकर नाबाद रही। आरसीबी की ओर से गेंदबाजी कर रही सोफी मोलिनेक्स ने चार ओवरों में पच्चीस रन देकर तीन विकेट लिए, रेणुका सिंह ने चार ओवरों में केवल चौदह रन देकर दो विकेट लिए और जॉर्जिया ने तीन ओवरों में बीस रन देकर एक विकेट लिए। एक सौ आठ रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी आरसीबी की कप्तान स्मृति मंधाना और सोफी डिवाइन। आरसीबी का पहला विकेट बत्तीस रनों में सोफी डिवाइन के रूप में बहुत ही जल्दी गिर गया। इन्होंने छह गेंदों में छह रन बनाकर अपना विकेट खो दिया, लेकिन मंधाना और मेघना गुजरात के गेंदबाजों की जमकर धुलाई करती रही और आरसीबी का दूसरा विकेट स्मृति मंधाना के रूप में बत्तीस रनों पर गिरा। इन्होंने 27 गेंदों में एक छक्के और आठ चौकों की मदद से पूरे तिरालीस रन बनाए और कंवर की गेंद पर अपनी विकेट खो बैठी। लेकिन इसके बावजूद मेघना और पैरी के शानदार बल्लेबाजी के बदौलत आरसीबी ने इस लक्ष्य को केवल 12.3 ओवरों में ही हासिल कर लिया और 45 बॉल शेष रहते आठ विकेट से इस मुकाबले को आरसीबी ने अपने नाम कर लिया। आरसीबी की ओर से मेघना 28 बॉल पर 36 रन और पैरी 14 बॉल पर 23 रन बनाकर नाबाद रही। इस मुकाबले की प्लेयर ऑफ द मैच बनी आरसीबी की रेणुका सिंह, जिन्होंने चार ओवरों में केवल चौदह रन देकर दो विकेट लिए थे। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और इसी तरह वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर जरूर करें। Thanks for watching.